Mercedes Benz India ने भारतीय बाजार में दो नई कारें लॉन्च की है। इनमें Mercedes सीएलई कैब्रियोलेट और एएमजी जीएलसी तैंतालीस चार मैटिक कूपे शामिल है। भारत में इन दोनों कारों को कंप्लीट सीबीयू रूट के जरिए बेचा जाएगा, यानी भारत में इसकी मैन्युफैक्चरिंग नहीं होगी। आइए दोनों कारों के बारे में विस्तार से बताते हैं। Mercedes बेंज ने नई पीढ़ी की लग्जरी एसयूवी जीएलसी तैंतालीस एएमजी कूप चार मैटिक को एक दशमलव एक शून्य करोड़ रुपए एक्स शोरूम की कीमत पर पेश किया है। नई कार को पावरफुल इंजन और लेटेस्ट फीचर्स के साथ लॉन्च किया गया है। डॉट इसमें दो दशमलव शून्य लीटर चार सिलेंडर इंजन दिया गया है। यह इंजन 415 बीएचपी का पावर और 500 एनएम टॉर्क जनरेट करता है। इस इंजन को मानक के रूप में नौ स्पीड ऑटोमेटिक गियरबॉक्स के साथ जोड़ा गया है। जीएलसी 43 कूपे में एएमजी में खास स्टाइलिंग एलिमेंट जोड़े गए हैं। नई जीएलसी 43 कूप चार मैटिक कार में नई ग्रिल, बड़े एयर इनलेट्स, बॉडी कलर में पेंट किए गए व्हील आर्च, साइड सिल पैनल और 20 इंच के अलॉय व्हील जैसे तत्वों को जोड़ा गया है। क्योंकि यह एक कूपे एसयूवी है, इसलिए कार की छत बी पिलर से नीचे की ओर झुकना शुरू कर देती है। नई एसयूवी में मौजूदा मॉडल की तुलना में अधिक स्पोर्टियर रियर डिफ्यूजर और एग्जॉस्ट के साथ एक ब्लैक रियर बम्पर दिया गया है। डॉट इंटीरियर की बात करें तो इसमें 11.9 इंच का बड़ा पोर्ट्रेट स्टाइल इंफोटेनमेंट सिस्टम और 12.3 इंच का डिजिटल इंस्ट्रूमेंट डिस्प्ले दिया गया है। वहीं कार में रेड स्टिचिंग और कार्बन फाइबर ट्रीटमेंट के साथ एक फुल ब्लैक डैशबोर्ड देखने को मिलता है। साथ ही इसमें स्पेशल एमजी स्टीयरिंग व्हील मिलता है। Mercedes ने जीएलसी 43 एमजी कूप के अलावा नई सीएलई कैब्रियोलेट को भी लॉन्च किया है। भारतीय बाजार में इसकी शुरुआती कीमत एक दशमलव एक शून्य करोड़ रुपए एक्स शोरूम है। नई Mercedes Benz सीएलई कैब्रियोलेट को भी कंप्लीट सीबीयू रूट से India में बेचा जाएगा। नई सीएलई 300 कैब्रियोलेट ग्लोबल स्तर पर क्लास कैब्रियोलेट की जगह लेगी। कार निर्माता ने इस भारत में इसका कन्वर्टेबल वर्जन पेश किया है। बता दें कि सीएलई 300 कैब्रियोलेट दो दरवाजों वाली कार है जो विदेशी बाजार में कूपे और कन्वर्टेबल दोनों वर्जन में उपलब्ध है।